लेकियों सामने एक डैम जैसे बान जैसे बनाए गया है ताके समंदर का पानी इदर ये सामने जो जाओवन है और टेंट एरिया है रिजोट एरिया है उसमें ना आ जाए हलो गाइज एक नए व्लोग में आप लोग अस्वागत कत्तम फिर से अभी फिलाल वीकेंड तो नहीं है लेकिन रिपब्लीक डेक एक होलिडे है और उसके बाग वीकेंड है तो मैंनेज करके मैं तो रह नहीं पाता हूं गर पे तो मैं तो निकल पड़ा गई है इस बार का डेस्टिनेशन एक स्मॉल बीच टाउन है विस बंगल में ही है मैं डीटेल्स आपको यह रूम है बंग बेड़ है वह उपर वाला बेड़ बंग बेड़ मेरा है अच्छी बात है यहां पर अटच वाश्रूम है एक लीन है यहां पर लॉक कर दिया गया है मैंने अपना सामन रख दिया है लॉक भी करती है मैं थोड़ा बाहर चला गया था लंज करने लंज करके आगे हूँ तो अभी दोपर को थोड़ा सोजाओंगा रेस्ट करूंगा इवनिंगो मिलते हैं गाइस इवनिंगाइस मैं आपको इस वास्टों में हूँ अभी च्छोटा ज़क्तूर दे रहता हूँ है के एक किचिन अरिया कॉमल परिज है बेसिक जामान है आप आप सामने पार्क स्रीट के नाजारे वह सामने ना किचन और यह है बैल्किनी एरिया यहां पर बैटें हम लोग और वहां पर वहां से अगज जाएंगा तो फिर आएगा कॉमने गया है नागी गाइज सुवए के साथ बच रहा है मैं अभी अस्टूट से चकाउट करूगा रेडे हो गया हूं मैं मोबाइल चार्टियू में डाला है वेट कर रहा हूं यहां से बस्ट्रम जाओंगा मैं बस्ट्रम वहां से बस है मेरा पार नहीं है चलिए पर आज का जबनी चालू करता है तो गाइस मैं अभी बस्ट्रम पहुंच गया हूं फोड़ा बहुत के उस हुआ आने के वक्त वह अबेर को लेकर बहुत कैंसलेशन हुआ फिर बुपिंग हुआ फूरा रश में आया है यह रहा मेरे पीछे बस इसमें जाओंगा अल्मस्ट और शोरा रश लग जाएगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आइस अब अधर चुका हूं अभी आप अधर स्टाप में तरफ तरफ अधर आप अधर चुका अधर बैटरी टाउन हो गया है आते आते शोग भी तिर पर बस काम तो रहेगा शेकिंद रहने के बाद तो पैटरी चार्च करने के अधर डिए और मैं अपने टेंट में चेकिंद कर चुका हूं बहुत साही प्रॉपरटी है सामनी है प्राइवेट बीच भी है मैं खोले के चलूंगा थोड़ी देर में निए श्वावन है सामने चली एक बड़ टेंट का तूर देता हूं पहले स्विस्स टेंट है एक दो चेर भी दिया गया है बैठने के लिए डबल बेड है प्वी भी है फैन लाइट ये सब दिया गया है प्रपर और एक टेबल भी है इसके साथ है एक एटाच वोस्टून सही है वोस्टून एक कोस्टल टाउन है फूरा गर्मी होता है इसलिए यह सी भी है लेकिन चारजबल है जो रेंट है रूम का जो रेंट है उसके साथ चारजबल है फर डे शायद कुछ तो मैं आपको फाइनली बता देता हूं मैं कहां पे आया हूं मैं हूँ अभी बॉक्खाली में बॉक्खाली एक कोस्टल विलेज है वेस्ट बेंगॉल के साउथ चोबिश्परगुना डिस्ट्रिक में जो नामखना ब्लॉक के अंदर आता है यह एक्षिली टूरिजम और फिशरीज के लिए फेहमा सही है अपकमिंग टूरिस्ट स्पॉर्ट है और फिशरीज का बहुत बड़ा लब स्टेट गब्मेंट का फ बॉक्खली दीब के साथ है यह दीब ज़रूर है लेकिन पहले जैसे के थोड़ी देर पहले एक फुटेज दिखाया मैंने आपको एक नदी क्रॉस करते हुए वो नदी का नाम है हातानिया दुआनिया नदी उसके उपर ब्रिज बन गया है इसलिए बस जिएकी बॉक्खल बस टन तक आजाता है पहले यसा नहीं था पहले आतानिया दुआनिया नदी नदी को क्रॉस करना पड़ता था इसलिए अभी यह बॉक्खली दीब नाम रह गया है लेकिन में लैंड से जुड़ गया है अभी फड़ाफट में फ्रेश होंगा मैंने सुबह नाचता भी नह आँगा आपको जब मैं लांज के बाद बहा जाओंगा आज लोकल ही रहूंगा अपने प्रॉपर्टी में रहूंगा और कल में साइट सींग है आकर गाईस प्रेश हो गया हूं मैं बहुत जादा भूग लग गया है मैं जल देशे लिए लांज करूंगा इसके बाद जो ह 1.5 km लेकिन मैंने जानबुच के यह लिया कि इसमें एक प्राइवेट बीच है जो खाने के बाद मैं आपको ले के चलूंगा और आज का संसेट वहां से इंज्वा करेंगे मस्त है प्रॉपर्टी पुड़ा मैंने गुम हुआ नहीं है आप लोग के साथ ही गूंगा मैं ल मेरा दो प्लान है पिश जादा से जादा खाने का अभी थोड़ा धूब है थोड़ा रेस्ट करूंगा टेन की तरह भी जा रहा हूं इसको बाद मैं प्रॉपर्टी घूंग के दिखाऊंगा संसेट भी देखेंगे यह आता सामने जो प्राइवेट बीच है और इवनिंग को में जो बीच है बॉकली का वहां पर हम लोग जाएंगे वहां पर बहुत अच्छा होता है आपको दिखाऊंगा तब और ये दो डॉगी पपीज हमेरे दोस बन गए है मेरे टेंट के सामने ही है तब से हम में इसे को बुला रहे थे खेलने के लिए मैं तो लंच के लिए खेलने ही पाया अब है अब है अब है अब है अब है कि अब अब यह देर रेस्ट के बाद मैं निकल गया हो फिर से अब ही सामने प्राइबट बीच जो है इसमें जाओंगा इस बहुत चिला रहे हैं जो अभी मैंने आपको दिखाया winter mine one of the oldest winter mine projects of West Bengal यह है वकली मैं लेकिन फिलाल तो बंद बढ़ा है यह काम नहीं कर रहा है सामने और एक है काफी पीस्फूल है मस लग रहा है कि जाओंगों जस्ट फ्रस्ट करने के बाद ही सामने बीच दिख रहा है मुझे जूला बना हुआ है इंजा करने के लिए जाओंगों थे लाओंगों जस मत बाद शूत करने कारे में इंजाओ दे भीस्फ। कि यहाण दूते है जलजला जाओंगों परोग्सतार अंगा यह ज रहा है लेकिए उस हमने एक डैम जैसे बांग जैसे बना गया है ताके समंदर का बानी इदर यह सामने जो जो जाओवन है और टेंट एरिया है रिजर्ट एरिया उसमें ना आ जाए एक मेकशीफ अरेंजमेंट किया गया है वो सामने एक समंदर में दिख रहा है बोट बहुत सही है आज तो लेट हो गया आने में संसेट मिस हो गया है लेकिन सही संसेट तो कल देखेंगे हम लोग संसेट पॉइंट से जो साइट सिंग में जाएंगे बहुत सही जगा है यार अलग सा सुपून है बीच में आकर अलग सा सुपून मिंता हो जो सामने दिख रहा है वो इंटार्वाइन्स जो प्रोजेक्ट मैंने आपको बताया है यहां तो बंद पड़ा है सब ठब और यहां पे पानी नाय और सुपून के लिए एक कुछ बना गया इदर दिख रहा है और वो यह रहा वो डैम तो मैंने आपको दिखाया साइट से अभी जाओंगो उपर जाओंगो उसके उपर से दूँगा कैसा दिखता है बिल्कुल खाली है बीज ज्यादा लोग नहीं है एक दो टूरिस्ट से ऐसा ही अच्छा लगता है ज्यादा अच्छा नहीं लगता है बात करते करते मैं बहुत आगया चुका हूं यहां तक तो यहां काँपहना पानी पानी बढ़ा हुआ है काफी सही नदे हम उपर आ गया हूं इदर जो मेक्षित डैम है इसके ऊपर आ गया हूं अच्छा नदारे दिख़ए इधर से यह ऐसलिए बनाया गया कि पानी जो हाईट के राइम पानी आता है तो नादा पानी जहाओ बन duration की तरफ अगर चला गया तो फिर जो टेंस से उस तक पानी जाने का एक possibility है इसलिए यह बना गया है और यह हमारा टेंट एरिया रिजॉट एरिया यह जाओवन के उस तरफ है हम लोगा टेंट सामने है बेब बेंगॉल अचली यह बीच दूसरे किसी बीच से थोड़ा अलग है बॉक्खाली का बीच क्योंकि एक डिल्टा एरिया है तो वाइट सैंडी बीचेस हम लोगा मिलेगा हुई और हेंड्री आइलेंड जब हम लोग साइट सिंग के लिए जाएंगे कल अब बॉक्खाली बीच भी एट स् है लेकिन इधर थोड़ा अलग है काफी साही लगदा है वहां पर बीच पर बच्चे फुडवाल के लिए अधर हमने बीच में अच्छा लगदा है उपर से अच्छा लगदा है दिखमें का बूजो की को रहें जब कॉखन दुद्टे जेता हुए मांच अच्छा पॉंच अच्छुमी तो इरकम जाबें अच्छुमी तो इरकम जाबें भालो भालो उठे मन चुले या मुदन उठे अभी उधर मैं एक फिशर्मन वले भाईया से प्रबात कर रहा था है कैसे वो लोग फिश पकड़ने जाते हैं रात को क्या टाइम देखके जाते हैं कैसे समझ में आता है कौन से दिन में जाने से फिश मिलेगा तो यह सब एक्स्प्रिम कर रहेते हैं अच्छा लग रहा त अब तो सामने यह फ्रेजर ग्रंज में सामने बेंफिश फिशरीज वेस बिंगल फिशरीज देवलप्मेंट का जो बेंफिश हर्बर है इसमें तो कल हम लोग जाएंगे प्रॉफरल लिजिट करने के लिए वहां पे और भी अच्छी तरह यह सब चीज देखने को मिलेगा और एक्स्पेंट भी कर पाएंगे वो लोग बहुत सारे बोट वहां से फिश आरूत है अच्छी आरून तलब जहां पे फिश लाया जाता है और डिस्ट्रिब्यूट होता है वोसल में यह जो घर दिख रहा है अब है जूम किया है मैंने बहुत इच तरह नहीं दिख रहा होगा अंधिरा भी हो गया है फुटा फुटा एक घर दिख रहा है वो सर अंडू फ्यजर का अगर है जो अर्ली 20th century में में मेंगोल के वह रहा होते है यह नहीं ने अक्चली यह एरिया को डेवलप किया है यह अंडर सुंधर बन एरिया है पड़ता है लेकिन इसको हबिटेबल इसको डेवलपमेंट है सर अंडू फ्यजर में जिया है सिलिंस का नाम फ्यजर बेंच बड़ा है जाएंगे तिक तर देखेंगे इक बर यह पार्क बना हुआ है यह रिजॉट के अंदर ही यहाँ पे नोट ओली रेसिडेंस मतब जो रह रहे हैं रहेंगे अक्मोडेशन लेंगे भार के लोग भी करने के लिए टाम स्पेंट करने के लिए अच्छा है लेकिन प्राउब्लम है किया है यहाँ पे देखिये इसे पास्टिक बॉटल्स फुड़ा यह सब फेक के गए हैं असा नहीं करना चाहिए आप लोग रिप्वेस्ट एवरीबडी काइडली अप लोग रिस्पॉंसिबली गूमिये जहां भी जाएए मैं पहुंच गया हूँ बॉक्कली बीच के यहांँ बीच से पहले सब दिख रहा है काफी सारे शॉप्स सब दिख रहा है काफी चाहल पहल है अज छुट्टी का भी दिन है अज गया है बीच मॉनिंग को आप आएंगे इदर तो फिर पूरा ही कॉंट्रास्टिंग एकदम पिक्चर देखने को मिलेगा इदर खाली रहता है पूरा चैल पहल कम रहता है अब देखिए इग निग में यहां पर फ्रेश फिस जो जैसे है अज फिश बोलेंगे आप फ्राइ करके देंगे और लास्ट में यहां एक्स्क्रिम शॉप्स लाइन से खाने पिने का टाफी अरेंजमेंट से सामने चेर्स भी लगा हुआ है देख रहा हूं मैं काईद रेंट पर मिलता है तो और लेके बैठ सकते हैं इदर काफी सही है यह राब बॉक्खली बीच राप को चमचमाता हुआ रोशनी में और आज तो काफी भीड भी हुआ है क्योंकि आज सौरशुति पुजाएक है और एक हॉलिडे भी है 26 जैन्वरी का इस वीकेंड को रस्त हैगा काफी यह थोड़ा सामने जाता हूं मैं परसे लोटाइट चल रहा है तो पानी काफी दूर है तो चल चल के मैं जा पा रहा हूं जितनी देर जितना तक लाइट है रात को हाईटाइट के टाइम पूरा फानी इदर तक आ जाएगा वैसे मैं कल जब साइट सिंग में निकलूंगा तो फिर बॉककली में इन बीच में भी आऊंगा उडर से बीच एट 7-8 किलोमेटर का स्ट्रेच है एकना दो वाक नहीं करूंगा मैं लेकिन एक एंड में ए मैंने बाद भी कर लिया है लेके जाएंगे तो डेफिनेट टाइम होता है एक उसी टाइम पर जाना पड़ेगा अपूर तभी शायद आप स्पोर्ट कर सकते प्रफिली तो देखते हैं लग कैसा जाता है लेकिन आ फिलाल तो बहुत साही लग जाएगा इस गुआ यह जो सामने का दिख रहा है आपको वाइट कलर कर यह अक्शली पानी नहीं है यह स्प्लिट हो गया है क्या बोलते हैं डेल्टा फार्मिशन हुआ है चौर बोलते हैं इसको बंग नहीं है उसके वह क्रॉस कर जाएंगे तो फिर वह तब पानी है यह सब डग जाएगा पूचका, फोल कप्पे, आइस क्रीम, कॉर्ण, भुट्टा, सब कुछ मिल जाएगा लेकिन में अट्राक्शन तो यह फिश है यह तो देख ची एटा की तूना फिश एटा ओक्टोबस इटा इटा स्कुइड नहीं घी? नहीं जा ओक्टोबस आडई बोल आटा इटा की माँच? शादा आटा है यह जो इसा है यह तो एक हने लोकाल फिश नेगी इटा बारो पॉम्प्रेट लो क्रिवाउं दिया जो इत चोटो गुला नेगी चोटो गुला गातो अरे प्लेट टा एक प्लेट नेगी तुपसे एटा अरे चोटो चिंगिडी अरे गलो की आज़े इगलो की फ्राइ करो स्क्विड गुला अरे टे की माज़ाचे लोटे आईटा तो अप्षे कातो दिले प्लेट गुला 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 खाओ अपन माच टाओ खाए फ्रेश्ट ली प्रिपेर करके फ्राइब करके आणा दीदी अमेट्टू वीडियो गणा जाती है देखी यहां पे फिस्काट के फ्रेश प्रिपेर करके दिया जाता है अग्ट राइब नेंगे तो अद्राइब नहीं तो फिर पकोड़े बनाके या फिर ग्रेवी तो मैं अभी ठ्राइ कर रहा हूँ वाम फ्रेड फिस झाल